प्रोवर्तन दिशाले यानी एडी की टीम 29 जनौरी को देरात मुख्य मंत्रे हमेंद सोरेन के दिल्ली अवाज से रवाना हुई जहांच के लिए पहुची टीम को सेम हमेंद सोरेन नहीं मिले उनकी कोई खबर ना मिलने के बाद जारकन सेम के खिलाप अलट जारी कर दिया गया है जहांच टीम ने सेम सोरेन की एक बीम डावलू कार भी जब्त की इस मामले में अब राजनीती गर्माने लगी है बीजेपी की तरफ से इस मामले में प्रतक्रियाएं सामने आ रही हैं तो वहीं अब हमांसोरेन भी नजर आ गये हैं तो हमारे होंड से उनको इनाम दी जाएगी मुख्यमंत्री की और से आप कह रहे हैं लेकिन आपके सांसा दिशिकान पता है कि लखनव से वह सीदे साड़क मार्ग से राजदानी राजी पहुंच रहे हैं और से छिन्हें को मुख्यमंत्री बनानें की कारें इन ओष्षिकान जी को क्या पता है मुझे नहीं जान कर ABOUT इलाकिन हम तो कि जनताव किसी को भी पूछी है किसी को नहीं पता है, उनके लोग नहीं पता है, उनके लोग नहीं बता रहे, हम तो उ तो अनुमान लगाया होंगे, हम तो मानेंगे न, डीजी पुलिस बताएंगा, उसको मानेंगे. तो सरष इनाम कितने का हो गाग आपके तो? इनाम हमने कहा है अभी 11000 factreiben सम्विधानिक संकट की आप बात कर रहे हैं कि सम्विधानिक संकट के अरी सोभाविक है जब कोई जाना होगा तो हम देखेंगे कि जब कोई मुख्मंतरी का आता पता नहीं है तो संकट तो है नहीं कि भाइग नहीं है कहीं भी कोई अगर मुख्मंतरी जाते हैं या तो की थोड़े जायागा कोई मुख्मंत्री भई है मुख्मंथरी छूपके भाग रहा है छूपके भाग रहा है यह तो आश्चर्ज है कि राजी के मुख्मंत्री को एडी खोज रहा हो और उन लापता हो ती तो विखत प्रक्रिया में लोक तंतर के लिए इससे बड़ा कलंड कुछ नहीं हो सकता है यह कोई राजी का मुख्यमंत्री लापता पाए जाए तो मनें चिंता नहीं चिंतन के साथ आत्म चिंतन की जरूरत मनें मुख्यमंत्री जारखंड की जनता के दिलों में हैं और उन्होंने एडी ने जो समय सीमा तै की है उस समय सीमा में उन्होंने कहा है कि हम उस समय सीमा में एडी के सभी सवालों का जवाब देंगे तो समय आने दीजिए सारा वो पस्तित होंगे जवाब देंगे कि दुछ में इड़ी की करवाई हो रही है उनके दिली आवाज पिटी गाड़िया वगर अभी अपने साथ ले गई था नहीं वो देखिए अब देखिए अब वो क्या कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं मैं किसी समयदानिक संसा पर कोई बहुत आगात प्रतिगात करके अनावस्चक बात बोलना नहीं चाहता हूँ सब कुछ जनता की अदालत में आना है जनता को देखना है जनता सरवपरी है लोगतंत्र में जनता मालिक है और जनता नेरेटिव सेट करती है कि किसके साथ क्या हो रहा नहीं हो रहा क्यों हो रहा क्या परिश्तितियों में हो रहा है कि इस उदेश्यों के कारण हो रहा है तो जो भी ED के सवाल के जवाब है वो मनी मुखमेंतरी देंगे तो इसमें कोई बट की बात है नहीं आप ED की बेचैनी पर कुछ कह रहे थे कि इतनी जल्दी क्यों है नहीं क्यों हम नहीं भई आप देखिए अब जब उन्होंने तही कर लिया है कि इने हमको जानना ही है पूछना ही है तो जानना है पूछना है तो उनके सम्मेदानी कदिकार है तो मुखमेंतरी जी ने भी बोला कि ठीक है आप जानना चाहते है पूछना चाहते है आपके समक्ष हजीर होंगे बोलेंगे बताएंगे तो इसमें इबट की बात क्या है अनावसर क्या है इसमें